तो कैसे हैं आप सभी? बढ़िया होंगे, उम्मीद करते हैं बढ़िया होना ही चाहिए। आज हम बात करने वाले हैं BikeTimes के बारे में और कुछ मैं ऐसे टिप्स शेयर करने वाला हूं जो कि ओवर द टाइम हम सीख रहे हैं BikeTimes को करते समय। अक्सर हमारे साथ ऐसा होता है, हम जितने भी नए ब्लॉगर हैं हम किसी न किसी को देखकर मोटिवेट होते हैं, उनके traffic को, उनके एडसेंस रिपोर्ट को। बट प्रॉब्लम तब आ जाती है जब हम ब्लॉग शुरू करते हैं और रियलिटी हम फेस करते हैं, तो दोनों में ज़मीन आसमान का अंतर आता है। तो ये क्यों होता है, इसका मैं आज कंप्लीट रीजन शेयर करने वाला हूं और टिप्स भी शेयर करने वाला हूं। इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगा ओवर द टाइम सक्सेस पाने के लिए ब्लॉगिंग में। और इसमें स्टैट्स के साथ बातें होंगी तो कोई ऐसी बात नहीं होगी जो जो लाइक फैक्ट फैक्चुअल ना हो और किसी बड़े साइट से रेफरेंस ना लिया गया हो, ऐसा कोई भी जानकारी नहीं होगा। यानी सारी चीज़ें कहीं ना कहीं से इनहेरिट है और फैक्ट पे बेस है। मैं आगे बढ़ने से पहले आपको दो चीज़ें दिखाना चाहता हूँ। एक ये वेबसाइट का आप देखिए, ये एक ऐसी वेबसाइट है जिसपे हर महीने मिलियन में traffic आते हैं और ऐसा नहीं है कि केवल एक महीने आए। अगर मैं इसके लास्ट 90 डेज भी करता हूं तो आप देख सकते हैं इसमें लगभग तीन मिलियन से ज़्यादा का traffic है, यानी हर महीने लगभग ये मिलियन में traffic जनरेट कर रहा है। बट बट वहीं पे अगर हम बात करें एक दूसरे वेबसाइट का, जो दूसरा नजरिया है वो उसको देखते हैं। अभी हमने दो महीने पहले ही स्टार्ट किया है लाइक BikeTimes.in, जो कि एक ब्लॉग है, हिंदी ब्लॉग है। और यहाँ पे हम जो जानकारी शेयर करते हैं एकदम बिगिनर की तरह वाले ही काम कर रहे हैं सारे। और जो मैं राइटर्स भी हायर किया हूँ वो भी ज़्यादातर बिगिनर ही हैं। बहुत ज़्यादा अगर आप जज करना चाहें उनको तो कंटेंट देख के भी आपको आइडिया लग जाएगा कि हाँ वो सारे बिगिनर ही हैं। अब यहाँ पे हमें जो आइडिया मिला, जो traffic है वो आप सभी देख सकते हैं कि कितना traffic आ रहा है इस पे डेली का, कितना traffic आ रहा है वीकली का, ये सारे रिपोर्ट्स आपके सामने हैं, इसको देख सकते हैं। आपको लगेगा 500 से 1000 के बीच में ही इसमें traffic आ रहा है। तो दो चीजें आपको देखिए, दो पहलू समझ में आया, जमीन आसमान का अंतर, एक में मिलियन और एक में हजार दो हजार। तो ऐसे में जब हम मिलियन किसी का देख के आते हैं, लाइक हम किसी का traffic देख के आते हैं जो कहता है कि मेरा दो मिलियन तीन मिलियन है चार मिलियन है महीने का, और जब हम करते हैं और हमारे सामने ये डेटा आता है तो कहीं ना कहीं हमारे अंदर डिमोटिवेशन आता है। हमें लगता है यार ये बेकार सी चीज में हम फंस गए हैं, समझ में नहीं आ रहा क्या करें। लिटरली जब मैंने अपने राइटर से बात किया तो सेम वो लोग भी ऐसा नहीं है कि कंटेंट राइटिंग मेरे लिए कर रहे हैं तो और कोई काम नहीं करते, ब्लॉगिंग करते हैं, सेम प्रॉब्लम उनके साथ भी फेस होता है, सेम प्रॉब्लम से वो भी जाते हैं। तो मैंने उनसे बात किया, मेरे को एक्सपीरियंस हो गया कि क्या चीज़ें हैं जो कि मुझे बतानी है इस वीडियो में, और जो नए ब्लॉगर हैं उनसे क्या प्रॉब्लम हो जाती है जो कि उनका ब्लॉग और ज़्यादा सक्सेस नहीं हो पाता। अब हम BikeTimes.in blog का रेफरेंस लेके ही चलेंगे और उसी के बेस पे मैं बताऊंगा, क्योंकि उसको एज ए हमने बिगिनर ही स्टार्ट किया है, उसमें जो काम हो रहा है एज ए बिगिनर की तरह हो रहा है। तो सबसे पहले एक मैं आपको दिखाना चाहूंगा जो सबसे बड़ा डिमोटिवेशन होता है। दो महीने में जब काम करता है ब्लॉगर और उसका अर्निंग रिपोर्ट कुछ इस तरीके से आता है कि लाइक दो महीने के हार्डवर्क के बाद और उसको ये नजर आ रहा है तो उसको लगेगा कि यार ये क्या, ये तो इसमें तो कुछ मिल ही नहीं रहा है, राइट। तो ये बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है। एक traffic भी नहीं आ रहा है, दूसरा अर्निंग भी जो traffic आ रहा है उससे कुछ हो नहीं रहा है। तो तो ऐसे में जो बिगिनर हैं उनके लिए डिसीजन लेना बहुत कठिन हो जाता है और उनके लिए यहीं पे एक समय यही आता है कि जब उनके लिए ब्लॉगिंग हार्ड हो जाता है, उनको नहीं समझ में आता है कि ब्लॉगिंग को कंटिन्यू करें या फिर पीछे छोड़ दें उसको, क्योंकि उनके भी कई सारे डिजायर होते हैं जो उन्हें लग रहा है कि नहीं फुलफिल हो जा पाएंगे। लेकिन ऐसा सच में नहीं है। देखिए, बहुत सारे लोग कहते होंगे ब्लॉगिंग इज डेड, बहुत सारे लोग कहते होंगे ब्लॉगिंग का खेल खत्म हो गया या ब्लॉगिंग नहीं कर सकते, चीज़ें नहीं कर सकते, बट बहुत सारे लोग कर भी रहे हैं, राइट। तो दोनों चीज़ों को हम नकार नहीं सकते। हाँ, फेल भी हो रहे हैं, इसको भी नकार नहीं सकते, लेकिन कर भी रहे हैं, नकार नहीं सकते। तो उसके जो पॉजिटिव वे में दिख रहे हैं, आपकी जो ट्रैफिक है हर महीने हर हफ्ते ग्रो हो रही है, तो इसका मतलब आप पॉजिटिव जा रहे हो। और कोई चीज़ इतना नहीं है कि अचानक फास्ट ग्रो हो जाती है जब आप एक बिगिनर के रूप में होते हैं। जो लोग ऐसा ट्रैफिक आपको दिखाते हैं, रिपोर्ट दिखाते हैं, ज़्यादातर उनके पास एक पीछे एक अपना उन्होंने ऑडियंस बिल्ड कर लिया है, ऑडियंस रेडी है, ईमेल लिस्ट है, सोशल मीडिया है और पुश नोटिफिकेशन है, तो उससे वो बूस्ट कर लेते हैं अपने ट्रैफिक को ज़्यादा। आपने देखा होगा कई सारे लोग बताते हैं कि उन्होंने नया ब्लॉग शुरू किया और दो महीने तीन महीने में इतना ज़्यादा ग्रो हो गया। तो इसका इसके पीछे का कारण यही होता है उनके पास ऑडियंस पहले से बिल्ड होती है जिसका इस्तेमाल करते हैं। तो जब एक नया बंदा होता है, जब वो शुरू करता है ना, तो सोचता है कि दो महीने तीन महीने में तो उसने इतना ज़्यादा ग्रो कर लिया था, बट मैं नहीं ग्रो कर पा रहा हूँ। जैसे कि आपने BikeTimes.in में देखा कि इतना ज़्यादा ग्रो नहीं हो रहा है, तो ऐसा इसलिए है क्योंकि भाई आपके पास ऑडियंस पहले से बिल्ड नहीं है, आप बना रहे हो, राइट। तो इसमें आपको टेंशन लेना नहीं है, आपके लिए हार्ड है, बट आपको ये डिसीजन इसी समय पे लेना है कि आपका ब्लॉग अगर ग्रो हो रहा है तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, उसमें सक्सेस हासिल कर सकते हो आप। बट राइट वे में राइट स्ट्रेटजी के साथ काम करें, जैसा कि ऑलरेडी मैं प्रीवियस कई सारे वीडियोज में बता चुका हूँ कैसे ट्रैफिक ग्रो करते हैं, कैसे सारी चीजें करते हैं, ये सब चीजें मैं डिटेल से बना चुका हूँ, तो उसको बताने की जरूरत नहीं है। अगर कोई इस समय जैसा BikeTimes.in का स्थिति है, उसके ब्लॉग का भी सेम स्थिति है, उसके ब्लॉग पे सेम काम कर रहा है और सेम प्रॉब्लम आ रही है उसके साथ, तो ये आप एक बार इस वीडियो को पूरा देख लेना, समझ लेना, आपको डेफिनेटली क्लियरिटी मिल जाएगा कि आपको काम करना है कि नहीं करना है और आपको काम क्यों करना है, ये मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ। और चीज़ों को मैं प्रैक्टिकल वे में रखूंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। और ये जो टिप्स मैं शेयर कर रहा हूँ, हर एक नए ब्लॉगर, जो भी नए ब्लॉगर हैं उनका हेल्प करेगा। और लिटरली मैं बता रहा हूँ, यही सारे टिप्स मैं धीरे धीरे फॉलो कर रहा हूँ। इसमें मैं बहुत कम टाइम दे पाता हूँ BikeTimes.in को, बट उस टाइम में भी मैं जो नए लोगों को मैंने हायर किया उनको कुछ सिखा देता हूँ, वो काम करते हैं उनको समझा देता हूँ, तो धीरे धीरे चीज़ें ग्रो हो रही हैं, ऐसा नहीं है। और डेफिनेटली जो मैंने कहा है वो मैं करके दिखाऊंगा, इसमें अर्निंग करके ही दिखाऊंगा, जैसा कि ऑलरेडी मैं प्रीवियस 90 डेज जो ब्लॉगिंग चैलेंज था हमने करके देखा था कि एडसेंस अप्रूवल का चैलेंज लिया था, हमने वो करके देखा था, मैंने रिपोर्ट भी इनकम शेयर किया था एक बार। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट जो टिप्स है नए ब्लॉगर के लिए, जिनके लिए ब्लॉगिंग हार्ड होता जा रहा है, उनके लिए है पेशेंस रखना। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स है। पेशेंस नहीं रख पाते बहुत सारे लोग। पेशेंस रखने का सिंपल सा मतलब है कि आप जब ये कंडीशन आया, आप ब्रोक हो गए, अब आपको डिसीजन लेना था, एक हार्ड टाइम आपके लिए चल रहा था, आपको डिसीजन लेना था ये कंटिन्यू करना है कि नहीं करना है। आप थ्री सोल्ड लाइन पे आके ब्रोक हो गए, आपने उसके आगे कंटिन्यू नहीं किया। तो ये नहीं करना है, आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। जो नए लोग तेजी के साथ ग्रो हो जा रहे हैं, मैं उनके बारे में वही सिंपल सा मैं चीज़ बताऊंगा जो मैंने पहले बताया कि देखिए उनके पास ऑडियंस पहले से बिल्ड होता है, तो ऐसे में वो अपने ब्लॉग को जल्दी ग्रो कर लेते हैं। जब आपको दिखाते हैं तो आपको लगता है कि उसने तो 3-4 महीने में ही अपने ब्लॉग को ग्रो कर लिया, बहुत ज़्यादा पैसा बनाने लगा, मेरा ब्लॉग ग्रो नहीं हो रहा है, तो यहीं से परेशान हो जाते हैं। जबकि ऐसा नहीं करना है, आपको चीज़ों को एनालिसिस करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो आपको पहले पेशेंस रखना है, अपने अंदर धैर्य रखना है चीज़ों को, और चीज़ों को समझना है। बस किसी बात पे झट से विश्वास नहीं कर लेना है। जैसे मैं अगर बता रहा हूँ तो इसका मतलब ये नहीं कि आप तुरंत विश्वास मान जाओ, आप इस चीज़ को समझो कि ये चीज़ सच में इतनी इंपॉर्टेंट है या नहीं है। अगर नहीं है तो मत विश्वास करो। मैं ऐसा कोई जरूरी नहीं कि जो मैं सारी चीज़ें बता रहा हूँ आपके लिए वो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हो, आपके लिए काम करे। उसमें से हो सकता है कुछ पॉइंट काम करे, कुछ पॉइंट काम ना करे, तो ये आपको तय करना है, राइट। तो धैर्य रखना सबसे जरूरी है कि आप थोड़ा पेशेंस रखें, जल्दीबाजी मत करें। और जो दूसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो ओवर द पीरियड मैंने नोटिस किया है, लगभग 53% ट्रैफिक जो है ऑर्गेनिक तरीके से मिलते हैं वेबसाइट पे। अभी मतलब 50% से ज़्यादा का ट्रैफिक है जो है ऑर्गेनिक तरीके से आ रहा है। ये स्टैट्स है एचआरएफ का, मैं आपको वेबसाइट का लिंक भी नीचे डाल दूंगा, स्क्रीनशॉट भी आपको दिख रहा होगा, ये मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ रैंडम। तो अब यहाँ पे जो मैंने नोटिस किया है, क्या करते हैं जब हम ब्लॉग बनाते हैं, आज के समय में जब भी कोई ब्लॉग बना रहा है तो उसका एक माइंडसेट होता है कि डिस्कवर से ट्रैफिक लेना है, छोटे ब्लॉग लिखना है, ज़्यादा लिखना है, डिस्कवर से ट्रैफिक मिल जाएगा, काम खत्म हो जाएगा। लेकिन यहीं पे थोड़ा सा रुक के आपको सोचना है, दोनों पे काम कर सकते हैं आप। आप डिस्कवर पे तो काम कर रहे हैं, आप उसके लिए काम कर रहे हैं, बट आप सर्च के लिए भी काम कर सकते हैं। सपोज हमने बाइक टाइम्स चुना है, ठीक है, तो यहाँ पे हम सर्च के लिए भी काम कर सकते हैं। जैसे अभी तक मैं इस पे रिसर्च कर रहा था क्योंकि हमें डिस्कवर से उतना ज़्यादा ट्रैफिक नहीं मिल रहा, थोड़ा बहुत सर्च से मिल रहा है, तो मेरे दिमाग में ये आया कि यार हम कुछ सर्च से भी कर सकते हैं। तो सर्च के लिए अच्छा कंटेंट बनाना पड़ेगा, क्वालिटी कंटेंट बनाना पड़ेगा। जैसे डिस्कवर का एक अलग क्राइटेरिया है, ऑलरेडी मैं डिस्कस कर चुका हूँ इसके बारे में कि हर एक सोर्स का जहाँ से हम ट्रैफिक लेते हैं उनका अलग अलग कंटेंट क्राइटेरिया होता है, उसको फुलफिल करना होता है। तो जो सर्च का जो सर्च का क्राइटेरिया है उसमें हम क्वालिटी कंटेंट लिखते हैं, एक लाइक एक सर्चेबल कीवर्ड पे हम कंटेंट बनाते हैं ताकि जो लोग सर्च करते हैं लोगों के क्वेरी के हिसाब से, और उसमें जब हमारा ब्लॉग आता है तो वहां से जो ट्रैफिक मिलता है उसे ऑर्गेनिक ट्रैफिक गूगल काउंट करता है। तो इसको भी फोकस करके हम कर सकते हैं। इसमें जैसे सपोज आप 10 अगर लाइक डिस्कवर को फोकस करके लिख रहे हो तो आप एक आर्टिकल तो सर्च को भी फोकस करके लिख सकते हो। तो ये जरूर करें अपने ब्लॉग में, ये नए ब्लॉगर के लिए ये रामबाण इलाज होने वाला है। अगर आप नए ब्लॉगिंग में हैं तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा इसका। तीसरा जो इंपॉर्टेंट टिप्स है मैं आपको बताने वाला हूँ, ये भी मैंने एक्सपीरियंस किया अपने राइटर्स के साथ। जब मैंने उनके कुछ कंटेंट को एनालिसिस किया तो मैंने देखा ना, ये केवल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। लाइक मैं उनको बता देता हूँ कि इस बाइक ये बाइक है, तो वो क्या करते हैं उस बाइक के लॉन्च के बारे में कुछ भी रैंडम सा इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देते हैं जो कि उतना सुटेबल नहीं होता है रीडर के लिए। सपोज डिस्कवर में ही अगर मेरा ब्लॉग गया, वहां पे कोई क्लिक किया, राइट, अब उसको इन्फॉर्मेशन जो है वो ऑथेंटिक नहीं मिली या फिर एक सटीक इन्फॉर्मेशन नहीं मिली जो कि उस उस समय के ट्रेंड में है, तो उसके लिए वो फायदा नहीं होगा। हमेशा जो इन्फॉर्मेशन लिखें वो आपके टाइटल यानी आपका जो आपका मेन कीवर्ड है उससे मैच होना चाहिए। सपोज आप किसी बाइक के बारे में लिख रहे हैं, किसी ऐप के बारे में लिख रहे हैं, तो उसमें जो चीज़ें आप लिख रहे हैं वो मेंशन होना चाहिए, यानी सही इन्फॉर्मेशन दें जो लोगों को वैल्यू प्रोवाइड कर सके। जैसे अगर बाइक की बात करें तो नॉर्मली बाइक के बारे में स्पेसिफिकेशंस, प्राइसिंग, ठीक है, ये सब चीज़ें ऐसी चीज ऐसी होती हैं जो कि यूनिवर्सल हैं, मतलब ये हर चीज़ हर कोई जानना चाहता है इसके बारे में, तो ये चीज़ें जरूर होनी चाहिए। और आप क्या करो, जब बाइक या किसी भी चीज़ के बारे में लिख रहे हो ना, तो उसको एक बार यूज कर लो या पढ़ लो उसके बारे में। क्या होता है, लोग पढ़ते नहीं है, लिखते हैं ना, तो जो फैक्ट है वो मिस हो जाते हैं। तो ऐसे में इंगेजमेंट भरा कंटेंट नहीं रहता, भले ही छोटा कंटेंट है, लेकिन अगर इंगेजमेंट भरा नहीं है ना तो बोरिंग हो जाता है। इससे आपके पूरे ओवरऑल साइट का इंगेजमेंट डाउन होने लगता है। जब इसको आज के समय में इस मैट्रिक्स को कोई ध्यान नहीं देता दोस्त, बट बट मैं आपको बता दूं इंगेजमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहले के समय में इसको बाउंस रेट कहते थे, अब जी ए फोर में ये इंगेजमेंट है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मैट्रिक्स होता है आपके साइट को बेटर रैंकिंग के लिए, चाहे डिस्कवर में ही उसको अच्छे से जाने के लिए ये सिग्नल है। तो इंगेजमेंट आपका अच्छा होना चाहिए। अगर इंगेजमेंट नहीं अच्छा है, बाउंस रेट ज़्यादा है, तो आपका नेक्स्ट टाइम वो साइट अवॉइड होने लगेगा। तो इस चीज़ को धीरे धीरे ध्यान दो, भले एक पोस्ट जा रहा है तो आप ध्यान दोगे तो आपका उसमें और भी पोस्ट जाएंगे, और इसी पे हम अभी वर्क कर रहे हैं। अब जो अगला टिप्स है वो और भी इंपॉर्टेंट है। क्या होता है, जब, जब मैं भी जब नया था, कोई भी जब नया होता है, हमने कहीं से सुना, हमने स्टार्ट कर दिया ना, तो हम क्या है स्ट्रेटजी नहीं बनाते हैं, हम तुरंत काम में लग जाते हैं। जब यहीं पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है, जब हम कुछ सुनते हैं, हम उसको सुनते हैं, उसको गुनते नहीं है, मतलब उसको समझते नहीं है, उसमें एनालिसिस नहीं करते हैं, हम तुरंत काम शुरू कर देते हैं, तो हमारी कुछ चीज़ें मिस हो जाती हैं। मिस क्या हो जाती हैं, जैसे कि सपोज कोई टॉपिक आप ले रहे हो, कोई कीवर्ड आप ले रहे हो, कोई वेबसाइट आप शुरू कर रहे हो, तो क्या भाई आपने देखा कि उसमें कॉम्पिटिटर कितने हैं, उनके कंटेंट कैसे हैं, ये सब चीज़ें देखा? ये सब चीज़ें नहीं देखा। तो आपको ये सब चीज़ें देखने की जरूरत है जब भी आप किसी भी नीच में लिख रहे हो। ऐसा नहीं है आप किसी भी नीच में लिख रहे हो, अगर आपने शुरू भी कर दिया तो ऐसा नहीं है कि आपने शुरू कर दिया है इसमें ज़्यादा लोग हैं तो मैं नहीं कर सकता, ऐसा नहीं है। बट आपको ऑब्जर्व करना है कि सपोज जैसे आपने किसी भी, जैसे हमारा बाइक टाइम से हमने बाइक पे लिखा है, तो जो भी बाइक से रिलेटेड हमारे तरीके के ब्लॉग हैं उनको मैं नोटिस करूंगा, उनके रिलेटेड कंटेंट हमारे साइट पे तो जाने ही जाने चाहिए, क्योंकि अगर वो सामने वाला बंदा उस तरह के कंटेंट डाल के ग्रो हो रहा है तो मेरे भी चांसेस कई गुना बढ़ जाते हैं उस तरह के कंटेंट डाल के मैं ग्रो हो सकूं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने कॉम्पिटिटर्स पे जरूर नजर रखें। अगर आप बिगिनर हैं उसको ध्यान में रखें और अपना लिस्ट बना लेते हैं चार कॉम्पिटिटर्स का कि भाई ये लोग ग्रो कर रहे हैं, इनके साइट को आप देखें, एनालिसिस करें, अगर ये ग्रो कर रहे हैं तो मैं भी ग्रो कर सकता हूँ इन्हीं की तरह कंटेंट बना के, राइट। कॉपी की नहीं बात कर रहा हूं मैं, बात कर रहा हूँ उनके स्ट्रेटजी की, उनकी कंटेंट स्ट्रेटजी की, कैसे बना रहे हैं, कैसे इमेज बना रहे हैं, कैसे टाइटल लिख रहे हैं, कैसे हेडिंग लिख रहे हैं, कैसे लिंक लगा रहे हैं, ये सब चीजें, उनकी साइट कितनी फास्ट है, ये सब चीजें आपको ध्यान देनी होंगी। अब जो नेक्स्ट है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये मैं कहूँगा ये लास्ट तो नहीं हो सकता, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है कंसिस्टेंसी। हम अक्सर ये गलती मैंने बहुत सारे ब्लॉगर में नोटिस किया है, जो भी मेरे को ब्लॉग सेंड करते हैं, कंटेंट सेंड करते हैं, कि उनकी कंसिस्टेंसी ब्रेक हो जाती है। मैं वही कहा ना, जो हार्ड टाइम नए ब्लॉगर के लिए जो हार्ड टाइम होता है वही होता है कि वो लोग हार मान जाते हैं, वही सबसे बड़ा हार्ड टाइम है। लाइक उन्होंने एक दो महीना बहुत अच्छे से काम किया, बहुत हार्ड वर्क करके काम किया ना, बट वो क्या करते हैं फिर कहते हैं यार उनका नहीं हो रहा है, फिर चार कुछ दिन बाद कंटेंट डाल देंगे, ऐसे रैंडम हो जाएंगे। ये नहीं करना है। आप एक टाइम फ्रेम पहले से तय कर लो। मैंने बताया कि ऑलरेडी आप छह से नौ महीने का एक टाइम फ्रेम तय कर लो। आप अगर कुछ भी नई स्किल सीखने जा रहे हो, यार हम पढ़ने जाते हैं कितने साल लगा देते हैं, राइट। हम एक नई स्किल सीख के उसमें इंप्लीमेंट करके करियर बनाने जा रहे हैं तो उसको एक साल नौ महीने इतना तो टाइम दे सकते हैं ना, इतना नहीं दे सकते हो छह महीने दे सकते हो ना, तो छह महीने आप कम से कम अच्छे से उस पर काम करो और स्ट्रेटजी को फॉलो करके। अब स्ट्रेटजी कहाँ से मिलेगी, मैं सारा वीडियो, आप ब्लॉगिंग इनसाइडर चैनल का नाम है, आप उसको एक बार चेकआउट करो, आपको बहुत सारे वीडियो मिलेंगे जो कि आपका हेल्प करें, राइट। मैं ऐसा वीडियो नहीं बनाता कि मैं लोगों को डीमोटिवेट करने के लिए नहीं वीडियो बनाता, मेरा काम है लोगों को मोटिवेट करना। देखिए ब्लॉगिंग में बहुत सारे लोग वीडियो बनाते हैं और हर कोई अपने आप में एक अच्छा वीडियो बनाता है अपने हिसाब से, और जो मेरा आ, आ, मेरा यूएसपी है मैं उस तरीके से वीडियो बनाता हूँ, राइट। तो ये आपको हर जगह लर्न करने का मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप मेरा चैनल देख रहे हैं किसी और का चैनल नहीं देख सकते, हर एक किसी का चैनल देखो, सेम टॉपिक पे उनके व्यू सेलेक्ट करो कि वो किस तरह से बना रहे हैं, तो ये सब चीजें करना है। बट आपको कंसिस्टेंट रहना है, आपको डेली कम से कम आप पोस्ट की फ्रीक्वेंसी सेट कर लो कि चार पोस्ट पांच पोस्ट करोगे, वो पोस्ट आप करते रहो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप ये मिस करते हो ना तो आपके साथ बड़ा प्रॉब्लम हो जाएगा आगे चल के।